चार धाम यात्रा चरम पर हैं एवं सूबे के मुख्य मंत्री स्वयम जन्पत उत्तर काशी में दोनों धामों की विवस्था को दिख चुके हैं पर इसके ओल्डट यमनोत्री धाम में यात्रियों के लिए बने पैदल मार्ग पर कीचड ही कीचड फेर रहा है यात्री घोडे खचर पर भी सुरक्षित नहीं है क्योंकि जिस मार्ग पर वच चल रही है वहां कीचड ही कीचड है कारिदाई संस्था जिला पंचायत परिटन विभाग मौन साधे हुए है आप तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं कि जिस जगह पर जानवर नहीं चल सकता वहां इंसान कैसे चल रहा होगा ऐसे में विधायक भी लाचार दिख रहे हैं और जिला प्रशाशन की योर टक्टकी लगाए बैठे हुए हैं जिला प्रशाशन ने एक सब्था का टाइम रूट को ठीक करने के लिए दिया है पर सवाल यह उत्ता है कि चार धाम यात्रा से पहले धाम में इस अवस्था का जिमिदार कौन है उतरकाशी से दीपक नोटियाल की रिपोर्ट अब मैं आसा करता हूँ कि हो सकता है उस पर काम सुरू हो गया होगा क्यांकि मेरी बात एक हफ्ते पहले ही हुई थी तो आसा इनने मुझे पुरा विश्वास है कि यात्रियों की असुविदा को देखते हुए वहां घुड़े खचरवालों के असुविदा को देखते हुए हमारे जीला पर सासान उस रस्ते को जल से जल ठीक करवाएगा नही करवाएगा तो आज ही दुबारा से वहां पर बात करके और कल से ही काम उसके निस्ठीदी सुरू कर दिये जाएगा